Welcome back our YouTube channel fantasy Doordarshan official. तो इन this video बात करेंगे बूस्टर राउंड के मैच नंबर चौहत्तर के बारे में, तो जिसमें आपको तीसरी बार हम्पी हीरो की टीम विजय नगारा वीरा के साथ में खेलती नजर आएगी। तो लास्ट दो एनकाउंटर ऑलरेडी हम्पी हीरो की टीम विन कर चुकी है, बहुत ज़्यादा हाई कॉन्फिडेंस के साथ ये टीम खेलती नजर आएगी। पहला एनकाउंटर छप्पन और चौबीस के साथ विन किया था, लास्ट एनकाउंटर छियालीस और चालीस के साथ विन किया था। तो आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ से आज भी जो विनिंग है वो हम्पी हीरो की रहेगी और पॉइंट टेबल पर सबसे ज़्यादा मजबूत टीम आ जाती है। तो वीडियो में डीपली जाने से पहले आपको बता दूं कि अब तक अगर आपने मुझे ज्वाइन नहीं किया है टेलीग्राम के ऊपर तो जाइएगा इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक बना है, वहाँ से डायरेक्ट ज्वाइन कीजिएगा। लिंक के साथ ज्वाइन कर पाना आपके लिए काफ़ी सेफेस्ट होगा ताकि आप हमारे रियल चैनल को ज्वाइन कर पाएँ। और तीन से लेकर चार हमारे ऑलरेडी फेक चैनल बन चुके हैं, हमारे नाम से बन चुके हैं, तो आपको ध्यान में रखना है, लिंक के साथ ही ज्वाइन होना है। और अगर आप लिंक के द्वारा ज्वाइन नहीं होते हैं तो आपको बता दूं कि हमारे पास 3.2 के मेंबर हैं टेलीग्राम के ऊपर और आपके ज्वाइन होते होते हो सकता है थ्री पॉइंट थ्री हो जाएँ और हम किसी भी तरह का पेड प्रमोशन नहीं करते हैं। और आज का जो मुकाबला मैं खेलूँगा भाई बल्लेबाजी एप्लीकेशन के ऊपर, हमेशा की तरह हमारा जहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाता है, तो जहाँ पर खेलने के आपको बहुत सारे बड़े बेनिफिट मिलेंगे। और जो सबसे जो बड़ा बेनिफिट मिलेगा वो रहेगा अगर आप दस रुपये तक का विन कर जाते हैं वो भी भाई आप विड्रॉल कर पाएंगे। अदर एप्लीकेशन पर ऐसा नहीं रहता है, आप ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो बड़ी विनिंग करनी पड़ती है, कम से कम दो सौ रुपये का विड्रॉल आप ले पाएंगे अदर एप्लीकेशन के ऊपर। बट जहां पर मिनिमम दस रुपये का विड्रॉल भी आप निकाल पाएंगे, तो कितना बढ़िया आइडिया है जहां पर बल्लेबाजी का। तो जहां पर यही रीज़न है कि मैं अक्सर बड़े मुकाबलों खेलता हूँ क्योंकि कॉम्पिटिशन यहाँ पर बहुत कम रहता है। तो आप जितना बड़ा इन्वेस्टमेंट करेंगे उतना ज़्यादा सेफेस्ट खेलने का आपको मौका मिलेगा और अच्छा खासा बोनस भी लगाने को मिल जाएगा। तो इन्वेस्टमेंट हाई रखिएगा और जीत की गारंटी भाई हम लोग लेंगे, वो लेंगे सिर्फ और सिर्फ बल्लेबाजी के ऊपर। इन्वेस्टमेंट अगर आप लो करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी आपको हाई प्रॉफिट मिल जाएगा। तो लिंक के साथ ज्वाइन कीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक बना है, हमारे रेफर कोड के साथ ज्वाइन करने पर आपको मिल जाएगा अच्छा खासा बोनस। तो हमारे लिंक के साथ ज्वाइन कीजिएगा ताकि आप अच्छा खासा बोनस अर्न कर पाएँ। तो जल्दी से डाउनलोड कीजिएगा, यहीं पर खेलेंगे हम आज का ये शानदार मुकाबला। और डेली का मेरा प्रॉफिट जहाँ पर बीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार का रहता है, तो आप भी अगर अच्छा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपका भी welcome रहेगा बल्लेबाजी एप्लीकेशन के ऊपर। तो एनालाइज करते हैं दोनों टीमों को। चैलेंजर राउंड की बात करें तो जहां पर नंबर वन की टीम आ चुकी है हम्पी हीरो, तो मुझे लगता है इस बार विनर बन जाएगी आसानी से क्योंकि इसके पास बहुत ज़्यादा डिफेंस सेक्शन स्ट्रॉन्ग हो चुका है। सोलह मुकाबला खेला है, तेरह विनिंग की हैं, दो लॉस किया है, एक टाई के साथ। सबसे ज़्यादा हाई कॉन्फिडेंस के साथ खेलने वाली टीम है। पहले नंबर तीन पर चली गई थी बट अब काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल जाएगी। तो जहाँ पर नंबर छः की टीम है आपके सामने है और इसका नाम है भाई विजय नगारा बीट्स। सोलह मुकाबला खेला है, मात्र छः विनिंग की है, नौ लॉस किया है, एक मुकाबला इसका टाई हुआ है। तो आपके सामने है कहाँ नंबर वन कहाँ नंबर सिक्स। तो यहाँ पर आपको आज आज गलती नहीं करना है। अगर आप जीएल खेलना चाहते हैं तो हम्पी हीरो के पक्ष में ज़्यादा विनिंग टीमें क्रिएट कीजिएगा और इंपॉर्टेंट पिक ही कवर कीजिएगा विजय नगारा वीर्स की। तो आज एक्सपेरिमेंट करना आपके लिए थोड़ा सा महंगा पड़ जाएगा। तो आज के मुकाबला में ज़्यादा फोकस रखेंगे वो रखेंगे हम्पी हीरो के ऊपर और इंपॉर्टेंट पिक कवर करने की ट्राई करेंगे इसी टीम की। तो बड़े प्लेयर इसी टीम के पास आ जाते हैं तो बाई एक्सपेरिमेंट मत कीजिएगा। तो शुरुआत में बात करते हैं आइए डिफेंस सेक्शन के बारे में।
तो जहां पर के नगर बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और बहुत ब्रिलियंट पिक हैं, राइट कॉर्नर के प्लेयर आ जाते हैं, आपको तीन से लेके चार इजीली सक्सेस टैकल करते नजर आ जाएंगे। लास्ट इनकाउंटर में इन्होंने पांच सक्सेसफुल टैकल की थी, 122 फैंटेसी स्कोर रन किया था। हालांकि पहले मुकाबला में थोड़ा सा वीक खेलते नजर आए थे, वहां पर सात फैंटेसी स्कोर ही अर्न किया था, बट उसके बाद काफ़ी इंप्रूवमेंट देखा है इनकी परफॉर्मेंस में। तब इन्होंने इंजरी के बाद कमबैक किया था, तो अब सेटल हो चुके हैं मैदान के ऊपर। इसके अलावा नदीर काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और एवरेज भी इनका स्कोर देखें तो सत्तर और अस्सी के बीच का रहता है और ख़ास तौर पर इन्हें वीक टीम के साथ सामने खेलना काफ़ी बढ़िया लगता है। लेफ्ट कॉर्नर के प्लेयर हैं, मिस मत कीजिएगा। बट्टी आपके लिए ट्राइबल पिक रहेंगी, बट मुझे लगता है रेडर सेक्शन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है विजयनगरा बीट्स का, तो मुझे नहीं लगता कि उन्हें डिफेंड करने में ज़्यादा कामयाब जो हो पाएंगे, तो मैं इनको ड्रॉप करते हुए रेकमेंड करूंगा हैरीमो वेट्स को, अगर ये आपको खेलते नजर आते हैं। इंद्रजीत गुलिया मुझे लगता है अगेन आपको कम करते नजर आ सकते हैं। ओपनर टीम वीक है तो इन्हें मौका मिल सकता है आज के मुकाबला के लिए। नर्बल सब्सिट्यूट की पिक रहेंगे, इंजर्ड हो चुके हैं, फिटनेस टेस्ट पास करेंगे तो आपको खेलते मिल जाएंगे। तोमर को पता नहीं गाइस क्या रीज़न है, बढ़िया प्लेयर है, अब तक टीम से बाहर रखा गया है। रोहा नहीं खेले हैं रिसेंटली कोई भी मुकाबला, तो इनके खेलने की कोई अपडेट आएगी तो इन्फॉर्मेशन दूंगा आपको टेलीग्राम के ऊपर। फिलहाल पट्टी को आप अगर देखें तो भाई जीएल में ऑप्शन में रख सकते हैं, कंफर्ट जोन से बाहर खेलेंगे तो बन जाएंगे आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खासम खास। एक मार्क को रेकमेंड नहीं करूंगा, खेलते हैं तब भी ट्राई मत कीजिएगा। जे भगवान बहुत ब्रिलियंट पिक है, डिफरेंटल पिक की बात करें तो इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा। ओपनर टीम ज़्यादा वीक है तो इनके आसार हो सकते हैं बढ़िया परफॉर्मेंस करने के। तो फिलहाल आज मैं दो डिफेंडर ही ट्राई करूंगा, बाकी आपको बाद में बताते हैं। तो अब तक जो डिफेंडर हमने पिक किए हैं आप देख सकते हैं, एक तो कृष्णा नगर है, एक रणधीर, दोनों ही सेफेस्ट ऑप्शन है। दोनों में से अगर आप एक को भी ड्रॉप करते हैं तो रिस्की टीम आपकी बन जाएगी। बिट्टू बनवाला लगातार इंपॉर्टेंट पिक में है, जे प्लेयर आपको टैकल वन और रेटच दोनों से प्रॉफिट देता नजर आएगा। लगातार एज ए बीसी भी आपको जो पॉपुलर पिक में नजर आएंगे और इससे बढ़िया आपके पास ऑलराउंडर नहीं रहेगा। अगर आप इसको ड्रॉप करेंगे तो भाई सिर्फ और सिर्फ जीएल के लिए कीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा रहता है। सिलेक्शन ऑलरेडी इनका मैच आते आते 90 प्लस को क्रॉस कर जाएगा। अच्छा नहीं करते हैं तो आपकी रैंक में इजाफा हो सकता है, बट एक ये एक्सपेरिमेंट एक से लेके दो टीमों में ही कीजिएगा। बात करें सरोही की तो उतना अच्छा नहीं खेले हैं। लास्ट दो मुकाबले इन्होंने हम्पी हीरो के खिलाफ खेला है। पहले में माइनस चौदह में गए थे और लास्ट में चौबीस फैंटेसी स्कोर रन किया था। अगर आप चौबीस और बीस फैंटेसी स्कोर से साथ सेटिस्फाइड रहते हैं तो वेल एंड एन ट्राई कर लीजिएगा, बट मैं इसको नहीं ट्राई करूंगा। मैं आज ज़्यादा सेफेस्ट खेलूंगा, मुझे पता है कि कौन सी टीम आज आपको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल जाएगी। तो इन्हीं के टक्कर के हैं भाई ए नगर। अगर क्रेडिट इशू आता है तो वेल एंड एना बहुत ब्रिलियंट पिक है, ट्राई कर सकते हैं। और ट्राइबल पिक खास रहेगी जीएल और मिनी जीएल के लिए, तो अगर अच्छा करते हैं तो उसमें आपका रैंक आ सकता है, एक बार ट्राई जरूर कर लीजिएगा। और अगर हेड टू हेड खेलते हैं और जी सॉरी हेड टू हेड खेलते हैं और इसके साथ एसएल खेलते हैं तो ये दोनों आपके लिए परफेक्ट पिक रहेंगे। अगर एक और ट्राई करना चाहते हैं तो बिट्टू बनवाला को ट्राई कर लीजिएगा। तो ये बन चुका है अब तक का हमारा टीम। तीन प्लेयर हमने हम्पी हीरो के ट्राई कर रहे हैं और एक विजय नगारा वीर्स के ट्राई किया है। बढ़ते हैं आगे, रेडर सेक्शन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है दोनों टीमों का। अगर बात करें तो हम्पी हीरो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ जाती है। यही रीज़न है कि भाई इस ज़्यादा विनिंग करने का इसका। बी चहल है, लगातार पॉपुलर पिक में है और एज ए कैप्टन भी आज आपको ज़्यादातर पॉपुलर पिक में से प्लेयर नजर आएंगे।
धनकर हैं, काफ़ी ब्रिलियंट खेलते हैं और ख़ास तौर पर इनका रेट टच आपको 12 से लेके 17 के बीच का मिल जाएगा। कभी कभार ही एम्प्टी रेड आपको करते नजर आएंगे और के बट्टी को ट्राई करेंगे। और कोई खास पिक नहीं है और अगर आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो मोबाइल के साथ कर सकते हैं, वो भी जीएल के लिए। तो भाई आज हमने ज़्यादा सेफेस्ट खेलना है, एक्सपेरिमेंट नहीं करेंगे क्योंकि हमें ये गाइज खास तौर पर क्रिकेट के साथ इसे कंपैरिजन मत कीजिएगा। ये कबड्डी रहता है, पावर का गेम है और एक या दो दिन में कोई बंदा पावर गेन नहीं कर सकता, तो फॉर्म अच्छा बुरा जरूर हो सकता है, ये आपके सामने है। तो बात करें कैप्टनशी ऑप्शन का, तो भाई सेफेस्ट के लिए चाहल है आपके पास, बिट्टू बनवाला है, चाहो तो आप दोनों को उल्टा भी ट्राई कर सकते हैं, ये आप पर मैं छोड़ देता हूँ। तो कंफर्ट जोन से बाहर खेलेंगे वो भी भाई जीएल में, तो कृष्णा नगर बहुत ब्रिलियंट पिक है। रणधीर ओपोनेंट टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है तो मौका दे दीजिएगा जीएल के लिए। और इसकी पिक रहेगी आर कुमार नंदल, क्योंकि ज़्यादा मुकाबला खेला भी नहीं है और जो खेला है उसमें परफॉर्मेंस बढ़िया रहा है इनका। तो आज ओपोनेंट टीम है और लोग इन्हें ज़्यादा टीमें जरूर ट्राई करेंगे, कैप बनने के चांसेस इनके बहुत ज़्यादा कम रहेंगे। तो ये होगा हमारा फाइनल टीम। अगर प्लेइंग सेवन में कोई चेंजेस नहीं होता, अगर चेंजेस होता है तो फाइनल टीम आएगा भाई टेलीग्राम के ऊपर। तो वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। सभी तरह की स्पोर्ट्स प्रेडिक्शन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, सॉरी अपने खुद के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।